हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड सरकार ने फाइनली अपनी आंखें खोल दी है बेरोज़गारों के लिए और हेमंत सोरेन को thank you so much कि फाइनली उन्होंने एक रिक्रूटमेंट अपने कार्यकाल में निकाला है। और ये रिक्रूटमेंट क्या है? Jharkhand CGL. जी हाँ, आपने सीजीएल सही समझा है। और इस फॉर्म को भरने के लिए आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन होनी चाहिए। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो ही इस वीडियो को आगे देखें, अदरवाइज आप इस वीडियो को यहीं पे छोड़ करके वापस जा सकते हो। जाने से पहले लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबा दें और घंटी वंटी दबा दिया करो ताकि आपको हर अपडेट मिलता रहे। और टेलीग्राम चैनल पे इसकी पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल को भी जाके ज्वाइन कर लेना है आपको। आगे देखिए, यहाँ से आप देख सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता दूँ। अप्लीकेशन फॉर्म जो है ना, वो आप इसे अप्लाई कर पाओगे 18 तक आप इसकी फ़ी को कर सकते हो, 18 फरवरी तक फ़ी आप जमा कर सकते हो। और एप्लीकेशन फॉर्म में रजिस्ट्रेशन के लिए लास्ट डेट चौदह फरवरी रखी गई है। वैलेंटाइन डे के दिन भूल मत जाना, फॉर्म आपको अप्लाई कर लेना है, याद रखिएगा। फ़ी कितनी है? एक हज़ार रुपये रखी गई है फ़ी, लेकिन जो S C S T category के लोग हैं ढाई सौ रुपये में उनका फॉर्म भर दिया जाएगा। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ देखिए, झारखंड सरकार हेमंत श्री श्री 108 हेमंत सोरेन कहा करते थे कि एक सौ रुपये में कोई भी परीक्षा हो, सौ रुपये में ये कंडक्ट कराएंगे। इनका ये चुनावी वादा भी भीतरखंड में चला गया। आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे जब आप बढ़ोगे तो कुछ चीज़ें आपको मिलेगी, ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आप देख लो। लेकिन अब जो सैलरी वगैरह है वो भी यहाँ इन्होंने दे रखी है। सैलरी बहुत ही हैंडसम है, चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार रुपये तक आपकी सैलरी जाएगी। और सारे सैलरी का अगर आप ग्राफ देखो तो चालीस से पचास हज़ार रुपये आप हर मंथ कमाओगे ही, तो वेल है और परमानेंट जॉब है, सरकारी नौकरी का मज़ा ही कुछ और है। आगे देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर आप जो चौदह फरवरी है, अगर उस दिन तक अगर आपने ग्रेजुएशन की रिजल्ट को प्राप्त कर लिया है, आप अप्लाई कर सकते हो, याद रखिएगा। अदरवाइज पंद्रह फरवरी को भी आपका रिजल्ट आता है तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। एक और इम्पॉर्टेंट बात है ना कि अगर आप यहाँ से मैट्रिक और इंटर झारखंड से किया है आपने, तभी आप इस फॉर्म को भर सकोगे। एक और बात मैं आपको बताऊं, यहाँ पे आपको हंसी आएगी ये जान करके कि सिर्फ जनरल वाले के लिए ही यह रूल है, ओबीसी एससी एसटी को इससे छूट दी गई है। तो समझ सकते हैं ये सरकार की मेंटेलिटी क्या है कि जनरल वाले अगर किसी भी अदर स्टेट से परीक्षा पास करते हैं मैट्रिक या इंटर का, तो उन्हें ये मान्य मान्यता नहीं देंगे। कैसी सरकार है भगवान जाने। आगे देखिए, इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं आपको बता दूं, उम्र के बारे में बता दूं, उम्र जो है 35 साल रखी गई है। अगर आप जनरल कैटेगरी से हो 35 साल, ओबीसी से हो तो 37 साल, अगर महिला के लिए जो एज रखी गई है वो 38 ईयर्स रखी गई है, और अनुसूचित जनजाति से हो यानी एस सी एस टी से हो तो 40 साल तक आपका एज रखा जाएगा। एग्जाम में 40% से कम अंक अगर आप लाते हो तो आपका काम नहीं चलेगा। मैं सिलेबस भी आपको बता दूंगा, डोंट वरी। सिलेबस के लिए अलग से एक डेडिकेटेड वीडियो आएगी। वहां जाने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा प्रश्न, x to the power zero is equal to what, comment box में बताइएगा तो मुझे पता चल जाएगा कि आप लोग सिलेबस चाहते हो। तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। आगे बढ़ते हैं और आगे देखिए, यहाँ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई है वो आप यहाँ से आसानी से अच्छे आराम से ठंडे दिमाग से पढ़ सकते हो। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बता दूँ। यहाँ से देखिए, इसका जो नाम है ना वो ये रहा, SSC CGL के नाम से ये जाएगा, उस पर क्लिक करके आपको रजिस्ट्रेशन कराना है, याद रखिएगा इस बात को। और ये कब आप कर सकते हो यहाँ से देख लीजिए, इन्होंने सारी बातें रख लिख दी है, बहुत अच्छे से लिख दी है। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ से देखिए 19 तारीख के बाद से जिनका नाम वगैरह में आपके नाम को, डेट ऑफ बर्थ को, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को छोड़ करके कोई भी अगर आपने गलती कर दी है तो आपका जो है एडिट हो जाएगा, अदरवाइज एडिट नहीं होगा। एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होगा आपका 15/1 से लेकर के ये 14/2 तक, वैलेंटाइन डे के मध्यरात्रि तक आपका भर जाएगा। गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड से निजात मिल जाए तो फॉर्म भी भर लेना आप। एप्लीकेशन फ़ी आपको जो है भुगतान करने का डेट 16 तक दिया गया है। अगर फ़ोटो या हस्ताक्षर वगैरह की जो प्रिंट आउट है वो 18 तक आप ले सकते हो। तो चलिए, और जो अपडेट आप जो गलतियां अगर कुछ हो जाए तो उसे 21/2/22 तक आप ठीक कर सकते हो, याद रखिएगा इस बात को। और परीक्षा का जो स्वरूप होगा ना वो मैं आपको दिखा दूँ, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। 3 पेपर लिया जाएगा। पहला पेपर हिंदी इंग्लिश का होगा और ये यहाँ पे कुल प्रश्न पूछे जाएंगे 120 और 2 घंटे का ये पेपर होगा, याद रखिएगा। दोनों को जोड़ करके अगर 30% आप नहीं लाते हो तो डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, याद रखिएगा। पत्र दो, पत्र दो में आपको उर्दू, संथाली, बंगला, मुंडारी, खड़िया, कुड़ाऊ, कुरमाली, खोट्ठा, नागपुरी में से किसी एक भाषा में 100 नंबर का एग्ज़ाम देना है और इसमें 30% अंक लाना ही होगा, अदरवाइज़ आप जो है यहाँ पे आपकी गिनती नहीं की जाएगी, याद रखिएगा। यहाँ पे जो हिंदी इंग्लिश में पास करना अनिवार्य है, लेकिन इसका जो मेधा सूची में अंक है ये जोड़ा नहीं जाएगा, सिर्फ ये क्वालिफाइंग मार्क्स है, पास कर जाओ काम नहीं चलेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता है, याद रखिएगा। लेकिन आगे वाले नंबर को ये जोड़े, ये जो है जोड़ेंगे यहाँ पे। यहाँ देखिए, यहाँ से आप देख सकते हो पत्र दो, देखिए जो पत्र वन में ही फेल कर जाएगा, पत्र दो और तीन का उसका मूल्यांकन नहीं किया जाएगा, और पत्र दो में तीस प्रतिशत से कम आने वाले का पत्र तीन में जो है मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। तो देखिए सबसे पहले एक एक चीज़ों को देख लीजिए आप।
पत्र तीन जो होगा ना, वो उसमें जीके आपका पूछा जाएगा थर्टी मार्क्स का, विज्ञान से बीस प्रश्न, गणित से बीस प्रश्न और रीजनिंग से बीस नंबर, कंप्यूटर का ज्ञान बीस प्रतिशत और झारखंड जीके चालीस नंबर का पूछा जाएगा। तो इन सब चीज़ों को आप अच्छे से कर लेना। हिंदी भाषा की जो सिलेबस है यहाँ पे दे दी गई है, इंग्लिश भाषा की भी सिलेबस यहाँ पे दे दी गई है। तो इन चीज़ों को आप ध्यान से देख लीजिए, फॉर्म को अप्लाई कर लीजिए। बाय द वे अगर आपका कोई डाउट हो जो आप पूछना चाहते हो तो यहाँ पे मेरी ईमेल आईडी आप देख लो, मैं आपको ईमेल आईडी बता देता हूँ। यहाँ से देख सकते हो योर Mithun Singh, यहाँ से आपको आईडी में ही दिखा देता हूँ, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. Paper के लिए जो है नीचे कमेंट बॉक्स में आपको पेपर मिल जाएगा, लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का। अगर प्रीवियस सीजीएल के जो पेपर हुए थे उसका क्वेश्चन पेपर आपको चाहिए तो एक छोटा सा अमाउंट आपको पे करना है, ओनली फिफ्टी रुपीज़ का। तो प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन पेपर है पीडीएफ फॉर्म में आपको मिल जाएगा। Your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। इंस्टा पे do follow me at the rate I Mithun Singh. Paper लेने के लिए इन दो जो मैंने मीडियम बताया वहाँ से आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Thank you so much for watching this video, have a great day.